PS1 Part 2 Selfishness Selfishness एक तरह से अच्छा चीज़ कैसे है इस वीडियो में बोलूँगा मैं Number 1 Selfishness तुमसे तुमारे हक्की चीज़े चिनने से बाचाता है अभी आपको पता ही होगा कि जो दिलदार लोग होते हैं बहुत कुछ बाटे फिटते हैं लोगों में अभी वो शेर करना पसंद करते हैं इस not the problem The problem actually is जब इनको बहुत बार पता नहीं होता कि लिमिट कितनी और कप सेट करनी है और अपने पहले की वीडियो में बोली चुक हूँ कि कैसे इन जैसे लोगों को जैसे गन्ने का रस निकालते हैं तब तक उनको वैसे नी चुड़ते बैटे इंटरनेट की भाषा में milking तो ऐसे मामलों में selfish रहना बहुत सही चीज है Especially जब कोई आपको बात बात पर compromise करने बोलता हो उनके काम या चीज के लिए भी जहाँ पर उन्हें efforts लेने चाहिए Selfishness आपको बिना बात के नुकसनों से बाचाता है जो बहुत बार लोग अपना नुकसन करके लेते क्योंकि दे भी लाइक बाकी लोग मेरे बार में क्या सोचेंगे Number 2 Selfishness तुमें तुमारे हक की चीज़े पाने में मदद करता है इस मामले में लोगों को जब efforts नहीं लेने होते या फिर किसी भी वज़े से चाहते हैं कि तुम पीछे रह जाओ वो तुमें बहुत बार adjust या compromise करने बोलेंगे अब ऐसे मामले में जब आप selfish होते हो तब आप खुद के लिए सोचना consider करते हो और आप as a result कुद के लिए efforts लेते हो for example अगर किसी competitive exam की तहरी करोगे तब आपको family functions दोस्तों से मिलना और parties जैसी चीज़े avoid करनी पड़ती है अभी वो इधर मैं time adjust करूंगा सोचा तो नहीं डूब गई उसकी उसे in that case जो actually चाहिए उस पे aim करना पड़ेगा so the conclusion number 1 दिलर इतने भी ना बनो की सामने वाल आपका सब ले जाए number 2 हाँ पर sharing उनके साथ करो जो आपके efforts और बागी के चीज़ों के लायक हो number 3 balance होना ज़रूरी है दोनों में पर situation के इसाब से किसको priority देना है वो आपके समझ पर है thanks for watching